नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News और मैं हूँ आपके साथ साक्षी जैन। MP News के इस खास प्रोग्राम News Room में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों की। चलिए शुरुआत करते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 में शानदार जीत के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने अब तोहफा दिया है। दरअसल एमपी सरकार ने लाड़ली बहना योजना की तेरहवीं जो किश्त है वो महिलाओं के खातों में जारी कर दी है। इस स्कीम के तहत हर महीने की 10 तारीख को राशि जारी होती है, लेकिन इस बार प्रदेश की आधी आबादी बहनों के खाते में चार दिन पहले ही राशि जो है वो आज ट्रांसफर कर दी गई है। बता दें कि लोकसभा चुनाव की आचार संहिता हटते ही डॉक्टर मोहन यादव की सरकार ने बहनों के खाते में लाड़ली बहना योजना की राशि जो है वो ट्रांसफर कर दी है। एमपी सरकार ने योजना की तेरहवीं किश्त जो है वो जारी की है। वहीं इसके तहत बारह सौ पचास रुपए लाभार्थी बहनों के खाते में भेज दिए गए हैं। इसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने दी है। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश में मौसम नर्म होने के बाद एक बार फिर अब गर्म हो गया है। गुरुवार को प्रदेश के कई इलाकों में गर्मी का प्रभाव जो है वो देखने को मिला है। वहीं राजधानी भोपाल, gwalior में पारा बढ़कर छियालीस डिग्री जो है वो दर्ज किया गया है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार अगले तीन दिन इसी तरह का मौसम रहने वाला है। इंदौर, रायसेन, सीहोर, विदिशा, बैतूल, खंडवा में आंधी बारिश का येलो अलर्ट जो है वो मौसम विभाग द्वारा भी जारी किया गया है। वहीं प्रदेश में साइक्लोन सर्कुलेशन और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का असर भी देखने को मिल रहा है। गुरुवार को तापमान की बात की जाए तो 45 डिग्री सेल्सियस के क-, नीचे आ गया। दो दिन की राहत के बाद एक बार फिर गर्मी भी बढ़ सकती है। दमोह, शिवपुरी में पारा 44 डिग्री तक पहुँच गया है। वहीं राजधानी भोपाल और gwalior में दिन में 46 डिग्री पारा जो है वो दर्ज किया गया है। इसी बीच मौसम विभाग ने इंदौर, रायसेन, सीहोर, विदिशा, बैतूल, खंडवा में आंधी और बारिश को लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया है। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश में मंत्रियों और विधायकों के लिए नए आवास और अपार्टमेंट्स बनाए जाने को लेकर सियासत जो है वो तेज हो गई है। कांग्रेस ने सरकार पर निशाना साधते हुए धांधली और फिजूल खर्ची का आरोप लगाया है। बता दें कि भोपाल में माननीयों के नए आवास और अपार्टमेंट बनाए जाने को लेकर प्रस्ताव पर जो है वो मोहर भी लग गई है। ऐसे में इस पर अब राजनीति भी जो है वो भी शुरू हो गई है। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath कांग्रेस संसदीय दल की नेता सोनिया गांधी से मुलाकात करने नई दिल्ली पहुंचे हैं। बता दें कि मुलाकात से पहले Kamalnath ने कहा है कि राजनीति और अन्य विषयों पर चर्चा होगी। वहीं उन्होंने एमपी में कांग्रेस के कमजोर प्रदर्शन को लेकर भी, अ, एक सवाल का जवाब दिया है।
उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया है कि राजनीति और अन्य विषयों पर चर्चा करने आया हूं। चुनाव परिणामों को लेकर Kamalnath ने कहा कि रिजल्ट अच्छे हैं और मोदी सरकार को बहुमत नहीं मिला है। अब यह मोदी सरकार नहीं, एनडीए सरकार है। पहले सरकार बनने तो दीजिए, ये कहना है Kamalnath का, जो आज सोनिया गांधी से मिलने दिल्ली पहुंचे। बढ़ते आगे और बता दें कि मध्य प्रदेश विधानसभा के मानसून सत्र की अधिसूचना जो है वो जारी कर दी गई है। एमपी मानसून सत्र 1 जुलाई से 19 जुलाई तक चलने वाला है। वहीं डॉक्टर मोहन यादव की सरकार का पहला पूर्ण बजट जो है वो पेश होगा। वहीं इस बजट को लेकर प्रदेश की मोहन सरकार ने अब जनता से सुझाव भी मांगा है। सरकार ने 2024-25 के बजट को लेकर सोशल मीडिया के माध्यम से जनता से सुझाव मांगे हैं। यह थी आज की दिन भर की महत्वपूर्ण अपडेट्स। और भी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP News के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।